पाकिस्तान भी कई ऐसी दिलचस्प चीजें हैं जिनके बारे में सुनकर आपको थोड़ी हैरानी होगी। यहाँ एक ऐसी ट्रेन चलती थी जिसे इंजन नहीं बल्कि घोड़े खींचते थे। पाकिस्तान की इस ट्रेन का इतिहास दशकों पुराना है। इस ट्रेन को लोग घोड़ा ट्रेन कहकर बुलाते थे। पाकिस्तान के फैसलाबाद में चलने वाली इस घोड़ा ट्रेन की शुरुआत साल 1903 में हुई थी। इसे सामाजिक कार्यकर्ता और इंजीनियर गंगा राम ने अपने गांव फैसलाबाद में बनवाया था। इस दौरान गांव में रेलवे ट्रैक बिछवाए गए थे, जिसके ऊपर ये ट्राम चला करती थी। ट्राम को घोड़े इस ट्राम को घोड़े खींचते थे। ये घोड़ा ट्रेन बुचियोना और गंगापुर नाम के दो स्टेशनों को जोड़ती थी। गंगाराम को पाकिस्तान के फैसलाबाद गांव में सरकार ने 500 एकड़ जमीन दी थी। उन्होंने खेती के आधुनिक सामानों का इस्तेमाल किया। भारी मशीनों को लाने लिए गंगाराम ने घोड़ों से चलने वाली ट्रेन बनाई थी। 1980 तक ये घोड़ा ट्रेन चला करती थी, लेकिन फिर उसकी देख।